Google Business Listing का किस तरह से किसी को एक्सेस दिया जाता है। अब एक्सेस जो है, अगर आप एक ओनर हैं तो डेफिनेटली आपके पास एक एजेंसी हो सकती है, आपके पास में अपना स्टाफ हो सकता है, आपके पास में इंटर्न्स जो है वो हो सकते हैं आपके बिजनेस को मैनेज करने के लिए। तो उनको किस तरीके से अपने बिजनेस लिस्टिंग जो है उसका एक्सेस देना है और क्या एक्सेस देना है और क्या नहीं एक्सेस देना है, ये पूरा step-by-step आपको प्रैक्टिकल इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो चलिए बने रहें, वीडियो को एंड तक देखें। मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. और सीधे ही चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे, because Google Business Listing का जो एक्सेस प्रैक्टिकल कैसे देना है वो तो कंप्यूटर पे चल के बता पाऊंगा, लेकिन यहां पर आगे बढ़ने से पहले आपको एक हिदायत देना चाहूंगा। अगर आप एक ओनर हैं तो डेफिनेटली, और या फिर एक ऐसे एजेंसी है जहां पे आपके पास मल्टीपल प्रोफाइल्स आपके पास में, तो डेफिनेटली यहां पर आपको ओनर्स के राइट्स जो हैं वो नहीं देने हैं, क्योंकि कोई दूसरे को ओनर के राइट देगा तो आपको रिमूव किया जा सकता है। तो बने रहें अभी प्रैक्टिकल देखने के लिए, लेके चलता हूं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे। ओके, चलिए हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और you can see आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरा कंप्लीट प्रैक्टिकल दिखाने वाला हूं किस तरह से आप किसी दूसरे को अपने जो बिजनेस प्रोफाइल है उसको एक्सेस प्रोवाइड कर सकते हैं, वो मैनेज कर सकते हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, राइट, उसके अंदर एडिटिंग वगैरह। तो ऐसे में मेरे पास में you can see यहाँ पे कुछ बिजनेसेस हैं, उसमें से जो है मेरा एक ये ऑस्ट्रेलिया का क्लाइंट है और इस ऑस्ट्रेलिया के क्लाइंट को जो है मैं यहाँ पर एक्सेस देने वाला हूँ, because उनकी प्रोफाइल जो है वो हमारे पास ही पूरी क्रिएट हो रही है, हम ही उसको मैनेज करते हैं। बट मुझे उनको भी एक्सेस देना है सो that कि कहीं पर भी कोई भी प्रॉब्लम हो तो वो खुद भी मैनेज कर सकें इस चीज को। इसके लिए यहाँ पर जो है you can see यहाँ पे आपके पास में प्रोफाइल होती है, राइट, सी your profile पे क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे इस पेज पे। यहाँ पर आने के बाद ये तीन डॉट आपको दिखाई देंगे, इस तीन डॉट पे आपने क्लिक करना है। पहले नंबर पे आपका आता है बिजनेस प्रोफाइल सेटिंग, इस पे आपने क्लिक करना है। जैसे आप यहां पे क्लिक करेंगे business profile setting, you can see यहां पे आपके पास में कुछ ऑप्शंस आएंगे, जिसमें सबसे पहला ऑप्शन है people and access, add, edit और रिमूव पीपल एक्सेस। तो हमें एक्सेस ही प्रोवाइड करना, मैं इस पे क्लिक करता हूं। नेक्स्ट हमारे पास में यहां पे आ जाएगा कि ऐड किसको करना, राइट। अभी ऑलरेडी मेरा ये प्रोफाइल है, मेरी शो हो रही है, बट और कोई भी इसमें अवेलेबल नहीं है, तो मैं यहाँ पे ऐड पे क्लिक करता हूं। जैसे ऐड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पे उनका ईमेल आईडी डालना पड़ेगा, तो मैं उनका ईमेल आईडी यहाँ से कॉपी कर लेता हूं। आप लोगों को ब्लर दिखेगा because privacy definitely matter करती है। तो यहाँ पर जो है मैंने उनका ईमेल आईडी डाल दिया है और ईमेल आईडी डालने के बाद मैं उनको जो है यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूं कि ये मैंने उनकी ईमेल आईडी को सेलेक्ट कर लिया। अब इसके बाद में जो है यहाँ पर हमने क्या करना है, उनको डिफाइन करना है कि वो ओनर हैं, तो डेफिनेटली मेरे पास में मल्टीपल प्रोफाइल्स हैं तो मैं यहाँ पे एक मैनेजर के रूप में जो है उनको डिफाइन करता हूँ, जिसमें वो हर चीज कर सकते हैं यहाँ पे। और ओनर में डेफिनेटली आप किसी को भी सिंपल है, आप रिमूव कर सकते हैं, राइट, वो सब चीजें कर सकते हैं। तो I don't want कि वो कोई भी आगे देखो बिजनेस है, कहीं से कुछ भी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, तो ओनर के राइट्स आपको नहीं देने हैं, आप मैनेजर के राइट्स दे सकते हैं। तो अभी यहाँ पे मैं इनवाइट पे क्लिक कर देता हूं। जैसे इनवाइट पे मैं क्लिक करूंगा तो यू कैन सी इनविटेशन जो है यहाँ पे भेज दिया गया है। अब ये वहां से इनविटेशन को एक्सेप्ट करेंगे और जैसे एक्सेप्ट करेंगे उनके पास में ये बिजनेस लिस्टिंग का जो प्रोफाइल है वो मैनेज करने के लिए अवेलेबल हो जाएगा। फिर वो उसमें कुछ भी टास्क परफॉर्म करना चाहते हैं वो इजीली कर सकते हैं। सो गाइज आई होप कि Google Business Listing की जो एक्सेस है वो किस तरह से आप डिफाइन कर सकते हैं, बिकॉज आपका बिजनेस है तो आप अपने किसी एजेंसी को हायर कर सकते हैं उसके लिए, राइट, उसको एक्सेस देने के लिए मैनेज कर सकते हैं, या फिर आप एक खुद एजेंसी हैं तो आप अपने एम्प्लॉयज को देना चाहते हैं, अपने जो इंटर्न्स हैं उनको मैनेज करने के लिए राइट्स देना चाहते हैं, तो यहां से आप आसानी से उस चीज को मैनेज कर सकते हैं। सो गाइज आई होप कि आपको जो है ये आ, किस तरह से राइट्स क्रिएट करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। एंड uh, इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ, Digital Manjit के साथ। मैं फिर मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ, नए टाइटल के साथ में। तब तक स्टे सेफ, गुड बाय।